हर हर महादेव, जय माता दी, जय बालाजी महाराज। जब हनुमान जी अपने भक्तों पर प्रसन्न होते हैं, उन्हें खास कार्य के लिए चुनते हैं या उनकी पूजा पाठ से सफल होते हैं तो उन्हें कुछ ना कुछ अपने होने की अनुभूति कराते हैं, कुछ संकेत देते हैं कि अब दुख का समय जो है खत्म हो चुका है, अब सुख का जो है उदय होगा और तुम्हारी पूजा पाठ सफल हो चुकी है, मैंने चुन लिया है तुम्हें अपने विशेष कार्यों के लिए, अब मैं तुम्हारे साथ हमेशा रहूँगा। ऐसे में कुछ संकेत मिलते हैं जो हनुमान जी महाराज अपने भक्त को देते हैं। हनुमान जी महाराज जैसे कि प्रत्यक्ष देवता के रूप में कलयुग में जाने जाते हैं, शक्तिपुंज के रूप में जाने जाते हैं। जो भी भक्तजन उन्हें पुकारता है कलयुग में विशेष रूप से वह साक्षात दर्शन देते हैं, प्रकट होते हैं। भक्त भी उनकी सच्चे मन से पूजा आराधना करते हैं। ऐसे में आप सभी को यह संकेत मिल रहे हैं तो आपके दुख के दिन जो है कम होने वाले हैं। हनुमान जी महाराज आपको विशेष जो है संकेत दे रहे हैं। जब सबसे पहला संकेत यह होगा हनुमान जी महाराज का, जब आप किसी कार्य की शुरुआत करें या कहीं पर आप गलत होते हुए देखें, कई लोग होते हैं चुपचाप देखे रहते हैं, परंतु आपके अंदर एक ऐसा गुण आएगा, हनुमान जी महाराज आपके अंदर वह गुण लाएंगे कि आप तुरंत बोल उठेंगे। गुस्से की भावना से आप जो है भर जाएंगे। हालांकि अन्य समय आपको गुस्सा नहीं आता हो, परंतु गलत को गलत देखते हुए कई लोग होते हैं वहाँ से चलते बनते हैं, परंतु आप वहाँ पर बोल उठेंगे, गलत को गलत देखते हुए नहीं देख सकते। और साथ ही हिम्मत अंदर से एक अलग तरह की हिम्मत आ जाएगी कि आप उसे जो है तुरंत हटा देंगे या कोई गलत होते हुए देखेंगे तो तुरंत बोल उठेंगे और उसे सही करने की कोशिश करेंगे। एक हनुमान भक्त के अंदर सबसे पहले हनुमान जी महाराज यह गुण लाते हैं और उसे संकेत देते हैं। दूसरा संकेत यह होगा, हर एक कार्य के लिए आपको बल मिलेगा, हिम्मत मिलेगी। हनुमान जी महाराज सबसे पहले अपने भक्त के अंदर यही गुण देखते हैं। हनुमान जी महाराज स्वयं बल के पुंज हैं, शक्ति के पुंज हैं। अपने भक्त के अंदर सबसे पहले वह यह शक्तियाँ प्रदान करते हैं। उसके बाद पश्चाताप की भावना, आप कोई पहले कोई कार्य कर चुके हैं, आपसे गलती से ही इस भौतिक जीवन की इच्छाओं की पूरी करने के लिए कोई गलती हुई है तो सबसे पहले आप में सेंसिटिविटी बहुत अधिक हो जाएगी, पश्चाताप की भावना आपके अंदर जागृत उठेगी। प्रत्येक जन्म में यह नहीं होता, गलत करने के बाद भी हंसते रहते हैं लोग, परंतु आप उन व्यक्तियों में होंगे जो समाज में सबसे अलग होंगे। आपको पश्चाताप की एक अलग तरह की भावना मन में जाग उठेगी। इसके साथ ही आप हनुमान जी महाराज की कोई भी पूजा पाठ कर रहे हैं, हनुमान चालीसा या हनुमान जी के मंत्रों का जाप कर रहे हैं या मंगलवार के व्रत कर रहे हैं, पूजा करेंगे तो हनुमान जी को अपने आसपास जब आप दुख की घड़ी में होंगे स्वयं महसूस करेंगे। कहीं अकेले स्थान पर होंगे तो हनुमान जी महाराज अलग से आपको इस तरह की सुरक्षा कवच के रूप में बताएंगे कि आपको उनके होने का एहसास होगा। साथ ही आप हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हैं या कोई कार्य कर रहे हैं या hanuman mandir में गए हैं, तो आपको एक अलग तरह की ठंड सी महसूस होगी या एक अलग तरह की गर्मी महसूस होगी, अलग तरह का आपको अनुभव होगा, आपके रोंगटे खड़े होंगे या आपकी आंखों में हनुमान जी की तरफ देखते हुए या उनका पाठ करते हुए हल्के से आंसू होंगे, आप उसे स्वयं महसूस करेंगे। इसके साथ ही आप में यह गुण होगा, यह संकेत आपको हनुमान जी महाराज खास लोगों को देते। आप जो है बहुत अधिक हनुमान जी के जो है मंदिर जाने की सोचेंगे, हनुमान जी के पास जाने की सोचेंगे, लाल वस्त्रों से आपको विशेष रूप से लगाव होगा। इसके साथ ही आप जो है स्वप्न में हनुमान जी के किसी मंदिर को देखेंगे या किसी न किसी रूप के आपको दर्शन होंगे। इसके साथ ही आप में यह गुण भी आएगा, यह भी संकेत होगा, पहले से आप अलग होंगे। आप जो है काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि से काफ़ी दूर रहेंगे। इसके साथ ही स्त्रियों के प्रति आपके लिए विशेष तरह का सम्मान जागृत होगा। आप स्त्रियों को माता वह बहन की नज़रों से अधिक देखेंगे। आप देखेंगे कि कहीं पर माता और बहनों के लिए गलत हो रहा है, सबसे पहले आप बोल उठेंगे। यह भी एक सच्चे हनुमान भक्त की जो है गुण होता है। हनुमान जी महाराज आपके अंदर यह संकेत देते हैं कि उठ बच्चे, अब तू सबसे अलग है और इस समाज में एक अलग स्थान बना। इसके साथ ही आप जो है सच्चे कर्मों की तरफ अधिक अग्रसर होंगे। आप देखेंगे कि कोई गलत कार्य हो रहा है, तुरंत आप छोड़ देंगे। तंबाकू, गुटखा, पान इत्यादि बिल्कुल आप इन चीज़ों से नफरत होने लगेगी। मदिरा पान इत्यादि से आप सच्चे हनुमान जी के भक्त हो जाएंगे। आप गरीब को हर दम मदद करते हुए देखेंगे। आप हर गरीब जन की मदद करना चाहेंगे, पशुओं की, पक्षियों की, अन्य जो कार्य हैं विशेष रूप से सामाजिक और धार्मिक कार्यों से जुड़ जाएंगे। एक सच्चे भक्त के रूप में आप समाज में अलग स्थान रखेंगे। साथ ही आपके बोल जो हैं, आप हनुमान जी महाराज के पूजा सच्चे साधक हैं तो आपके कहीं ना कहीं कुछ ऐसे अनुभव होते रहेंगे जो हनुमान जी महाराज आपको अपने आसपास होने का अनुभव कराएंगे। इसके साथ ही आप में अलग तरह की हिम्मत अन्य लोगों से आएगी, किसी की तरफ बोलने की, किसी के कोई कार्य करने की एक अलग स्थान आपका समाज में होने लगेगा। इस तरह से यह गुण होते हैं। आपके दीपक में कई बार जब आप पूजा करेंगे हनुमान जी महाराज की तो फूल उठने लगेगा। यह कुछ संकेत होते हैं जो हनुमान जी महाराज अपने भक्त को अन्य लोगों से विशेष करवाते हैं। उनकी पूजा से प्रसन्न होकर उनके अंदर यह गुण भरते हैं। यह संकेत देते हैं हनुमान जी महाराज को कि मैं तुम्हारी पूजा से प्रसन्न हूँ, अब तुम्हारी दुख की घड़ी का अंत होने वाला है, सुख जो है आपके जीवन में आने वाला है। वीडियो हेल्पफुल रही हो तो हर हर महादेव लिखना ना भूले। जय माता दी।